सो फ्रेंड्स, हमने डिसाइड किया हुआ था कि ये जोन है, मतलब आज का लो और आज का हाई, जिस भी डायरेक्शन में ब्रेक करेगा हम उस डायरेक्शन में ट्रेड लेंगे। अभी ऊपर क्लोजिंग हो चुका है, लेकिन ये जो नेगेटिव कैंडल बन रहा है इसकी वजह से हम रुके हैं। एक और कैंडल का वेट करेंगे, अगर एक और कैंडल मतलब ऊपर क्लोजिंग दे देता है तो हम फिर ऊपर का ट्रेड ले लेंगे, ठीक है। तो अभी वेट करते हैं और अगर ये कैंडल ऊपर क्लोज हो गया, ग्रीन में क्लोज हो गया, तो फिर हम ट्रेड डाल देंगे, अदरवाइज़ फिर वेट करते हैं, ठीक है। सो फ्रेंड्स, अभी हम ये करने वाले हैं कि यहाँ पे अपना एक लिमिट ऑर्डर लगा देंगे थर्टी लोट्स का। अगर मार्केट ऊपर आएगा वो ट्रिगर हो जाएगा, ठीक है। एक रिस्क होगा इसमें, लेकिन यही सही रहेगा, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम थर्टी एट पे लगाएंगे थर्टी लोट्स का। यहाँ पे देखिए मैं बाय करने वाला हूँ, लिमिट ऑर्डर लगाना है हमने। यहाँ पे लिमिट सेट करके थर्टी लोट्स रख दिए और यहाँ पे रखना हमने एंट्री प्राइस अपना थ्री एट, ठीक है। थ्री एट पे हम एंट्री करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम थ्री एट रखेंगे और लिमिट ऑर्डर, सॉरी सॉरी यहाँ पे स्टॉप लॉस ऑर्डर लगेगा, लिमिट ऑर्डर बिल्कुल नहीं लगाना है, ठीक है। स्टॉप, क्योंकि लिमिट तो अभी ट्रिगर हो जाएगा हमारा। ओके हम्म, ठीक है, तो मैं इसको लगा देता हूँ, ठीक है। ओके, और यहाँ ऑर्डर्स में देखेंगे तो यहाँ पे देखिए हमने एक स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाया है, ध्यान रखना लिमिट ऑर्डर नहीं लगाया। अभी क्या होगा, देखिए प्राइस चल रहा है ये वाला थर्टी फाइव फाइव ज़ीरो, यहाँ पे चल रहा है ना थर्टी फाइव फाइव ज़ीरो। अगर मार्केट ऊपर आएगा यहाँ पे तो ऑटोमेटिकली हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा और हम ट्रेड में एंट्री कर जाएंगे। और यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया रिस्क रिस्क यही होगा कि कई बार कुछ बार ये ऐसी ऐसी विक बना के फ्लिक बना के नीचे जा सकता है, वो रिस्क होगा। लेकिन मार्केट की कंडीशन को देखते हुए मैं ये कर रहा हूँ कि एक लिमिट स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दिया मैंने, और क्योंकि यहाँ पे ऊपर आएगा तो हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर ट्रिगर हो जाएगा और हम हमारा थर्टी लोट्स का एक नया ट्रेड डल जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमने यहाँ पे स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाया था वो हमारा ट्रिगर हो चुका है, तो हमारी ट्रेड में एंट्री हो चुकी है। अभी थर्टी लोट्स हमने बाय कर लिए हैं। यहाँ पे देखें तो ये देखिए जो एग्जैक्ट प्राइस हमने स्टॉप लॉस ऑर्डर लगाया था वहीं पे हमने थर्टी लोट्स बाय हो चुके हैं हमारे, ठीक है। अभी जस्ट देखिए नाइन फिफ्टी एट, मतलब एक मिनट पहले ही हमारा ऑर्डर ट्रिगर हो चुका है। सो अभी हम ट्रेड में एंटर कर चुके हैं और जैसा कि मैंने बताया था सिर्फ एक ही इशू आएगा कि यहाँ पे ये ये ऐसे फ्लिक करके नीचे ना चला जाए, लेकिन फ्लिक करके नीचे नहीं गया है, प्रॉपर क्लोजिंग मिली है, तो हमारी एंट्री एज ऑफ now बिल्कुल सही है। तो अभी नेक्स्ट प्लान मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। देखिए हमारा टारगेट क्या है, यहाँ पे हमें पंद्रह सौ प्लस प्रॉफिट देखना है और फिर हमें एग्जिट कर देना है ट्रेड से, ठीक है। अगर ट्रेड हमारे फेवर में नहीं जाएगा तो इसके नीचे फिर शायद मैं डे लो के नीचे चेंज करूँगा, ठीक है। हाँ, डे लो के नीचे क्लोजिंग हो जाएगा तो हम चेंज करेंगे, अदरवाइज वेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे नहीं करना है, छोटे छोटे चेंजेस को अभी हम इग्नोर करते हैं, अभी सिर्फ सीधा बड़ा ही चेंजेस करने करने। आई मीन डे लो के नीचे फाइव मिनट की कैंडल क्लोजिंग दे जाए, सीधा चेंज कर देंगे अपनी पोजीशन को। चेंज कैसे करना है, मतलब शिफ्ट कैसे करना है, हमने क्या करना है, यहाँ पे ये जो थर्टी लोट्स बाय हैं इसको एग्जिट कर देंगे। जो भी लॉस होगा उस टाइम होगा, हमें लॉस कोई चार हज़ार से लेके पैंतालीस सौ तक का लॉस दिखेगा, उसको एग्जिट कर देंगे और लॉस को बुक कर लेंगे और यहाँ पे थर्टी लोट सेल कर देंगे, ठीक है। ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है प्लान आगे का, अभी जो भी अपडेट होगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स एज ऑफ नाउ देखिए तो मार्केट हमारी डायरेक्शन में चल रहा है और अभी तक हम देखें तो वही 900 का प्रॉफिट है, लेकिन हमें यहाँ पे दिख रहा होता है 1500 तक का प्रॉफिट। अगर 1500 तक का प्रॉफिट दिखे हम एग्जिट करते हैं, अदरवाइज वेट करते हैं मार्केट का, ठीक है। सो अभी अगर मार्केट ऊपर आएगा 1500 का प्रॉफिट दिखेगा हम देखेंगे, अदरवाइज़ फिर हमने ये डिसाइड किया हुआ था ना कि यहाँ पे हमने शिफ्ट करना है, शायद ये शिफ्ट को हम चेंज करके यहाँ पे लाएं या कहीं और पॉइंट पे लेके जाएं अगर मार्केट नीचे गिरेगा तो, ठीक है। अभी सिर्फ यहाँ तक शायद मार्केट आ गया ना, यहाँ तक तो हमें हमारा टारगेट मिल सकता है, लेकिन मार्केट है कुछ भी कर सकता है, हमें सिर्फ इसको फॉलो करना होता है, ठीक है। सो टारगेट से पहले हम एग्जिट नहीं कर सकते, हमें वेट करना होगा, जो भी मार्केट करेगा उसके हिसाब से रिएक्ट करेंगे, ठीक है। ये सिर्फ अपडेट था कि अभी तक हमारे ट्रेड का क्या स्टेटस है, ठीक है। ये आपको सामने मैंने शो कर दिया है, एट ट्वेंटी फाइव नाइन हंड्रेड तक का प्रॉफिट दिख रहा था अभी। तो वेट करते हैं और देखते हैं हमें टा, टारगेट मिलता है या हम मतलब चेंजेस करने पड़ेंगे ट्रेड में कोई, ठीक है। तो फ्रेंड देखिए हमें हमारा टारगेट मिल चुका है, तो हम यहाँ पे एग्जिट करेंगे। मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे देखिए पंद्रह सौ हो गया, अभी हम एग्जिट कर देंगे, ठीक है। एग्जिट कर दिया और मुझे यहाँ पे भी अपडेट करना है अपने टेलीग्राम चैनल पे। ओके, सो मैंने वहाँ पे अपडेट कर दिया है। सो फ्रेंड देखिए यहाँ पे फोर्टीन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव बुक हुआ है, लेकिन जैसे मैंने आपको हमेशा बताया कि हमारा टारगेट क्या होता है, पंद्रह सौ प्लस प्रॉफिट दिखिए एग्जिट करना होता है। फिर वो एग्जिट करने में थोड़ा जो होता है ना स्लिपेज आ जाता है। देखिए लास्ट टाइम जब हमने एग्जिट किया था तो अठारह सौ का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। इसी वजह से ये थोड़ा आता है, ठीक है, ये फ्लिक आई मीन ये स्लिपेज आएगा जब एग्जिट करोगे, ठीक है, ये चीज़ें आएंगी। तो हमने सिर्फ अपना पंद्रह सौ प्लस का प्रॉफिट, मुझे जब भी यहाँ पे पंद्रह सौ प्लस दिखता है मैं एग्जिट करता हूँ, मुझे पंद्रह सौ प्लस दिखा मैंने एग्जिट कर दिया है। फाइनल में कितना बुक हुआ वो नहीं मैटर करता है, मुझे टारगेट मिल गया मैं एग्जिट करूँगा, ठीक है। कुछ बार देखिए लास्ट टाइम एक बार ऐसे हुआ था कि जब मैं एग्जिट कर, कर रहा था तो पंद्रह सौ की बजाय दो हज़ार का प्रॉफिट हुआ था, वो भी मैं आपको बताता हूँ।
ये हमारी निफ्टी एनालिसिस की सीरीज़ है, इसको फॉलो करना होता है आपने तो टेलीग्राम चैनल दूसरा हिंदी टेक वाला फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ये आते हैं हम USDINR में। ये देखिए ये ये जब बुक किया था ना एग्जिट तो हमने 1500 प्लस पे करना था, लेकिन करते करते हमें 2000 का प्रॉफिट मिला था। फिर ओके, तो ये देखिए फ्रेंड्स USDINR, हाँ सो लास्ट टाइम हमने क्या प्रॉफिट लॉस किया था, six thousand one hundred fifty rupees। वो हमारा पहला दिन था जब हमने फुल डे पूरे का पूरा लॉस कर दिया था। उसके बाद मैंने तेरह तारीख को भी ट्रेड किया था, ठीक है। यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ टेलीग्राम, ओके मैं वहाँ पे ही बताऊँगा आपको, ठीक है। तेरह तारीख को हमने एक ट्रेड किया था, वो नौ मिनट में ही ख़त्म हो गया था। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे देखेंगे ता, तेरह तारीख को मैंने ट्रेड दिया था, हाँ एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओके ये देखिए तेरह तारीख को मैंने कहा था बाय लो थर्टी लोट्स बाय करें। देखिए नौ बज के दस मिनट के हमने ट्रेड डाला और सिर्फ आठ मिनट में हमें अपना टारगेट मिल गया, पंद्रह सौ प्लस का हमने एग्जिट कर दिया था। उस दिन कितना प्रॉफिट हुआ था वो देख लेते हैं, उसको भी अपडेट करना है इस फाइल में हमने, ठीक है, और आज का भी अपडेट करना है। तो अभी हम चलेंगे यहाँ पे कंसोल में चलेंगे, तो तेरह तारीख को हमें पंद्रह सौ पिचहत्तर का प्रॉफिट बुक किया था, ठीक है, तेरह को हमने। ये सिर्फ आठ नौ मिनट का ट्रेड था, इसका वीडियो नहीं बनाया मैंने, तो इसको अपडेट कर लेते थे, ठीक है। पंद्रह सौ पिचहत्तर हमने तेरह तारीख को बुक किया था, ओ सॉरी बाय बाय किया था, पंद्रह सौ पिचहत्तर प्रॉफिट था। और ओवरऑल हम हो गए थे एट थाउजेंड सेवन हंड्रेड के प्रॉफिट पे इस महीने। और ओवरऑल जब से ये ट्रेडिंग सीरीज शुरू हुई है तो यहाँ पे उस दिन का लर्निंग था फॉलो द मार्केट, ठीक है। सो अभी आज का ट्रेड, उसके बाद सैटरडे संडे आ गया, और अभी आज हम कर रहे हैं सोलह तारीख को ट्रेड कर रहे हैं, सोलह। तो आज का फाइल भी अपडेट करते हैं और इस वीडियो को क्लोज करते हैं, ठीक है। सोलह तारीख आज थी, आज हमने बाय किए हैं थर्टी लोट्स, आज हमने थर्टी लोट्स बाय किए, आज प्रॉफिट हुआ है वन फोर टू फाइव, ठीक है। ओके वन फोर टू फाइव, चौदह सौ पच्चीस रुपये का हुआ है आज प्रॉफिट। तो ओवरऑल इस महीने हम हो जाते हैं दस हज़ार दो सौ सात पे। और ओवरऑल जब से ये ट्रेडिंग सीरीज़ शुरू हुई है यहाँ पे कुछ ना मिस्टेक हो गई है। ओके फ्रेंड्स, ये जो कैलकुलेशंस है इसको थोड़ा ठीक करना पड़ेगा, ये सही नहीं है, ठीक है, अभी ठीक है। सो फ्रेंड्स वो पहले गलत हो चुका था सब कुछ, ठीक है। अभी जब से ये ट्रेडिंग सीरीज़ शुरू हुई है thirty thousand four hundred nineteen point five rupees के प्रॉफिट में अब जब से ये ट्रेडिंग सीरीज़ शुरू हुई है, ठीक है। यहाँ पे कैलकुलेशंस गलत हुए हैं पहले, अभी सही हो गया, ठीक है। सो इस महीने ओवरऑल हम ten thousand two hundred seven two zero seven पे के प्रॉफिट में है और जब से ये ट्रेडिंग सीरीज शुरू हुई है तीस हज़ार चार सौ उन्नीस के प्रॉफिट पे है। और आज का लर्निंग था follow the market, wait for the trading zone, ठीक है। No no wait for the trading zone. आज का लर्निंग मैं आपको बताता हूँ ये क्यों लिख रहा हूँ मैं, Trading Zone, ठीक है। सो आज का लर्निंग था मार्केट को फॉलो करो लेकिन अपने ट्रेड के जोन को ज़रूर फॉलो करो। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हमने वेट किया, मैंने आपको सुबह टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया था प्राइवेट वाले ग्रुप में। और साथ में ये बता दूं, अगर आपने Private Group में ऐड होना है तो आप अपना Zerodha अकाउंट ओपन कर सकते हो मेरे लिंक के साथ। एक बार अकाउंट ओपन होने के बाद वेरिफिकेशन के बाद आपको ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा, ठीक है। अगर आप एक मंथ का ट्रायल चाहते हो उसके लिए व्हाट्सएप लिंक के नीचे वहाँ पे मुझे भेज देना कि आपको एक महीने के लिए ग्रुप में ऐड होना है, ठीक है। मैं आपको एक महीने के लिए ग्रुप में ऐड कर लूँगा। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले ये डे हो, डे हाई और डे लो को मैंने मार्क कर लिया था और टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा, जो भी डायरेक्शन में जाएगा मार्केट हम उसको फॉलो करेंगे। यहाँ पे ऊपर क्लोजिंग मिल चुका था मैंने आ, मुझे, लेकिन अगला वाला कैंडल जो था नेगेटिव बना, तो इसी वजह से मैंने ये अच्छा समझा कि वेट कर लेते हैं, ठीक है। वेट किया, दोबारा ये क्लोजिंग हुई तो हमने फिर अपना ट्रेड यहाँ पे स्टॉप लॉस ऑर्डर डाला था ना थ्री एट पे, वो ट्रिगर हो गया। इसी ये ग्रीन कैंडल पे ट्रिगर हुआ था तो हमारी एंट्री हो चुकी थी। फिर मैंने आपको बताया था कि हमने शिफ्ट करना है, शिफ्ट मतलब स्टॉप लॉस, मतलब एज अ देखिए जब ट्रेड डल जाता है नेक्स्ट स्टेप क्या होता है स्टॉप लॉस। तो यहाँ पे हम स्टॉप लॉस ये था हमारा, इसके नीचे क्लोजिंग मिल जाए हम शिफ्ट कर देंगे, मतलब बाय से एग्जिट करके सेल साइड चले जाना था। लेकिन आज हमें ज़रूरत नहीं पड़ी है, आज हमें यहाँ पे अपना टारगेट मिल गया। और देखिए जैसे ही मैंने आपको बताया कि मैंने हमेशा एक ही टारगेट रखा होता है कि पंद्रह सौ प्लस प्रॉफिट देखना है, बुक करना नहीं होता है, देखना है मैंने, ये मेरा टारगेट है। जैसे यहाँ पे होता है ना कि अगर लॉस हो रहा हो तो छः हज़ार का देखना है, छः हज़ार का लॉस दिख गया एग्जिट करो, एग्जिट करते करते सौ दो सौ ऊपर नीचे होएगा होएगा, ठीक है, वो स्लिपेज आएगा ही, वैसे ही आज हुआ है, ठीक है। तो हमारा टारगेट होता है पंद्रह सौ प्लस प्रॉफिट दिखे एग्जिट कर देना। पंद्रह सौ प्लस प्रॉफिट ये वाली रेड कैंडल पे मुझे दिखा, मैंने एग्जिट कर दिया, ये नहीं देखा कि अभी और ऊपर जा सकता है मार्केट। देखिए जैसे ही बन रहा है ना सिनारियो, मार्केट और ऊपर जा सकता है, लेकिन स्ट्रेटजी पहले हमारी क्या थी फोर फोर्टी, पहले हमारी स्ट्रेटजी थी कि 440 पे एग्जिट करना है, जो मर्जी करता रहे मार्केट 440 पे एग्जिट करना है, लेकिन अभी मैंने इंप्रूव किया है, कुछ अलग ट्राई किया है। एक्चुअली मैंने दोनों स्ट्रेटजीज़ को बैक टेस्ट किया था और मुझे ये वाली जो प्रॉफिटेबल लगी थी 1500 वाली टारगेट की, इसीलिए मैंने ये डिसाइड किया था, आपको Private Group में मैंने ये कहा था कि इस महीने हम 1500 वाली स्ट्रेटजी पे काम करेंगे, फिर कंपैरिजन करेंगे। देखिए हमारे पास पिछला डेटा तो सारा पड़ा हुआ है ना। देखिए last month क्या था, 5500 का प्रॉफिट, उसके पहले 11300 का प्रॉफिट, फिर उससे पहले 16,000 में हमने क्लोज़ किया था। कौन सा मंथ था, अक्टूबर मंथ था, अक्टूबर 2022 हमने 1600 का लॉस हुआ था उस महीने में, फिर 2100 का प्रॉफिट। सारा डेटा तो हमारे पास है, तो हम कंपेयर कर सकते हैं कि ये 1500 वाली जो स्ट्रेटजी है क्या हमें ज़्यादा प्रॉफिट देगी। अगर ज़्यादा प्रॉफिट देती है तो ऑब्वियसली हमें इस पर शिफ्ट होना चाहिए ना, क्यों 440 तक पूरा दिन मरते रहें, देखते रहें मार्केट को, जब हमें अच्छा प्रॉफिट 1500 में ही मिल रहा है, एक महीने एक दिन में 1500 का टारगेट लेके अगर हम अच्छा कमा सकते हैं तो क्यों वेट करते रहें 440 तक, ठीक है। तो वो वाली व्यू के साथ मैंने तो सो फ्रेंड्स इसी वजह से मैं 1500 वाली स्ट्रेटजी में इस महीने आ चुका हूँ, ठीक है। इस महीने पूरा महीना कितना रह गया, अभी 15 दिन और पड़े हैं, वो वाले दिन भी हमने 1500 के का, साथ काम करना है। फिर in the end of the month हम देखेंगे कि हमारी स्ट्रेटजी में हमें बेनिफिट हो रहा है या नुकसान हो रहा है। फिर अगले महीने डिसाइड करेंगे कि 1500 वाली स्ट्रेटजी पे काम करना है या शिफ्ट हो जाए पिछली वाली 440 वाली पे, ठीक है। सो ये था सब कुछ, एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दे दिया, सेटअप मैंने आपको बता दिया, बिल्कुल सिंपल सेटअप था। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हेजिटेशन दिखा मुझे क्योंकि ये रेड कैंडल थोड़ा बेरिश था, इसी वजह से वेट किया और जब दोबारा क्लोजिंग हुआ हमने एंट्री कर लिया। टारगेट 1500 प्लस का था। यहाँ पे मार्केट ने थोड़ा परेशान किया, लेकिन एटलीस्ट हमें यहाँ पे जब 1500 प्लस प्रॉफिट दिखा हमने एग्जिट कर लिया, बुक कर लिया प्रॉफिट। हमेशा टारगेट पे ही एग्जिट करना होता है, पहले नहीं करना होता है, ठीक है। डर लगे जो मर्जी हो उसको ओवरकम करो, जो टारगेट रखा है उस पर ही एग्जिट करो, फिर ऐसे आप प्रोफेशनली ट्रेडर बन जाते हो, ठीक है। So thank you very much for watching this video. अगर आपको वीडियोस अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक और शेयर कर दिया करो। व्यूज़ बहुत कम आते हैं, व्यूज़ जब ज़्यादा हो जाएंगे तो वीडियो बनाने में भी अच्छा लगता है। So thank you very much for watching this video.